जय हिंद दोस्तों, आज बात करेंगे geography class 12th chapter 3 जिसका नाम है जनसंख्या संगठन। और आज इस वीडियो में आप सबको वीवीआई लघु एवं दीर्घ उत्तरीय प्रश्न उत्तर कराने वाले हैं, जो कि आपके बोर्ड एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो आप इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखिएगा। अब चलिए हम यहाँ से स्टार्ट करते हैं। उससे पहले मेरे दोस्त एक बात और समझ लीजिए, चैप्टर 3 जिसका नाम है जनसंख्या संगठन, और इसका आपको फुल एक्सप्लेनेशन मेन थ्योरी कर सकते हैं वो हो गया है। वो वीडियो अगर आप देख लेते हैं तो आपको सब्जेक्टिव में प्लस आपको ऑब्जेक्टिव में थोड़ा सा भी दिक्कत नहीं होगा, जिसका लिंक आपको आई बटन में या तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ज्योग्राफी प्लेलिस्ट मिलेगा, वहां से आप जाके चैप्टर 1, चैप्टर 2 और चैप्टर 3 का फुल एक्सप्लेनेशन भी जाके देख सकते हैं। अब चलिए हम यहाँ से एक नंबर से स्टार्ट करते हैं। और एक बात को हमेशा याद रखिएगा मेरे दोस्त, जब आपको बोर्ड एग्जाम में प्रश्न समझ में आ जाएगा तो आप आंसर आराम से दे सकते हैं। जैसे 2 नंबर का कोई प्रश्न है और 5 नंबर का प्रश्न है, तो 2 नंबर के समझ में आ गया और 5 नंबर के समझ में आ गया तो आप उत्तर आसानी भाषा में दे सकते हैं, अपने भाषा में भी दे सकते हैं। और जब प्रश्न ही समझ में नहीं आएगा तो उत्तर क्या दीजिएगा, अपना मन से जो लिख दीजिएगा वो अच्छा नहीं होगा, तो जो भी 2 नंबर के रहेगा वो भी नहीं मिलेगा। देखिए प्रश्न आपको कैसे समझना है। आयु संरचना से आप क्या समझते हैं, इसका आपको समझना है कैसे प्रश्न दिया है, तो आपको समझ में आना चाहिए। देखिए क्या कर, आयु, आयु मतलब क्या होता है कि जो एज होता है ना, जैसे 5 साल का, 10 साल का, 15 साल का, 20 साल का, 25 साल का, ये एज हो गया। उसके स्ट्रक्चर को जो कैटेगरी वाइज रखा गया है उसी को दर्शाना है। तो समझिए क्या लिखा है उत्तर में, आयु संरचना किसी भी देश की जनसंख्या का एक आधारभूत संरचना है। क्या है कि आयु संरचना जो है किसी देश का, मतलब कि जैसे जापान मान लीजिए, अमेरिका मान लीजिए, भारत मान लीजिए, उसकी जो किसी भी देश का आयु संरचना होता है किस पे, जनसंख्या की एक आधारभूत संरचना है। इसे आयु वर्ग के अनुपात में प्रदर्शित किया जाता है। आयु वर्ग क्या होता है, जिसे किसी का एज होता है 5 से 10 साल, 15 से 20 साल, इसे कैटेगरी वाइज क्या किया गया है, अनुपात किया गया है। ठीक है, अर्थात किसी देश की जनसंख्या में बच्चे, युवा एवं वृद्ध की संख्या को आयु संरचना कहते हैं। देखिए कहाँ भी, जैसे किसी भी देश है, जैसे आप मान लीजिए भारत में, तो वहाँ पर बच्चा जरूर होगा, युवा जरूर होगा, वृद्ध मतलब कि बूढ़ा लोग भी जरूर होगा, तो उसे हम क्या कहते हैं, आयु संरचना कहते हैं। तो ये समझ में आ गया, 100% आपको समझ में आया होगा। और आपको हम इतना उम्मीद दिलाते हैं मेरे दोस्त, चैप्टर 3 आप अगर आप सब्जेक्टिव देख ले तो आपको दूसरा वीडियो देखने की कोई जरूरत नहीं होगा। बशर्ते आपको क्या करना होगा, अपने कॉपी में नोट करना होगा तब, ठीक है। और एक दो बार इसी वीडियो का अगर देख लेते हैं तो और अच्छी बात है। चलिए दूसरे नंबर प्रश्न को देखते हैं। दूसरा नंबर और इजी प्रश्न है, क्या करें, जनसंख्या क्या है, जनसंख्या क्या है।
उत्तर में आपको जनसंख्या के बारे में समझते नहीं है, जैसे भारत में कितनी जनसंख्या होगा पता नहीं, अमेरिका में जो जनसंख्या है इसके बारे में बताना है। तो देखिए, किसी निश्चित भौगोलिक क्षेत्र में निवास करने वाले लोगों की कुल जनसंख्या कुल संख्या को जनसंख्या कहते हैं। मतलब कुल जो संख्या है, मान लीजिए एक लाख, दो लाख, तीन लाख, चार लाख, जितने भी करोड़ों हो, वो उसे हम क्या कहते हैं, जनसंख्या कहते हैं। वो कहाँ पर आता है, भौगोलिक क्षेत्र, जैसे पृथ्वी हो गया उसी पर आता है। तो ये हमारे क्या कहते हैं, जनसंख्या कहलाते हैं। तो ये आपको और आसान भाषा में समझ में आ गया होगा। अब चलिए आगे चलते हैं। उससे पहले मेरे दोस्त एक बात और मेरा आप काम कर सकते हैं, थोड़ा मोड़ा आपका सपोर्ट चाहिए और एक काम आप कर सकते हैं, ये चैनल अगर आप सब्सक्राइब कर लेते हैं तो आपका जीवन पलट जाएगा। कैसे? जब आप सब्सक्राइब करके रखे रहिएगा, बेल आइकन ऑल करके रखे रहिएगा, और जब आपका एग्जाम टाइम आएगा तो उस टाइम आपका ज़िंदगी बदल देंगे। कैसे? आपका लगातार क्लास चलेगा, V V I objective, M V V I subjective सब चीज़ चलेगा। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अगर आप चाहते हैं कि क्लास ट्वेल्थ का ऑल नोट्स चाहिए तो आप हमें इस नंबर पे संपर्क कर सकते हैं, जिसमें आपको model paper all to all चीज़ मिलेगा। ठीक है, अब चलिए तीन नंबर प्रश्न को देखते हैं। यहाँ पर क्या करें, जनसंख्या वृद्धि। कोई जनसंख्या है, जैसे मान लीजिए पाँच पाँच जनसंख्या है, पाँच ही लोग हैं, फिर बाद में कितने हो गए, पाँच हज़ार होंगे, फिर बाद में क्या हो गया, पाँच लाख हो गया, पाँच करोड़ हो गए। इसे क्या कहते हैं, जनसंख्या वृद्धि कहते हैं। क्या कहते हैं मेरे दोस्त, जनसंख्या वृद्धि कहते हैं। तो उत्तर में वही लिखना है कि एक निश्चित अवधि में, कि समय है, अवधि मतलब क्या होता है, समय, टाइम, कि क्या होता है, एक निश्चित जो एक पीरियड टाइम होता है उसमें जनसंख्या में जो बदलाव आता है, जो बदलाव मतलब कि चेंज होता है जनसंख्या का, उसे हम जनसंख्या वृद्धि कहते हैं। एक बार और ये प्रश्न को समझने वाली बात है, क्योंकि ये प्रश्न बहुत ही ईजी है और अच्छा भी है। जनसंख्या वृद्धि क्या है? एक निश्चित अवधि में जनसंख्या में जो बदलाव आता है, जनसंख्या में जैसे मान लीजिए अभी भारत की जनसंख्या कितनी भी हो हमें पता नहीं, ये सब छोड़िए, मान लीजिए जनसंख्या भारत की है पचास हज़ार, अभी मान लीजिए ऐसे भी तो डेढ़ लाख इतने करोड़, कितना इतनी करोड़, एक लाख करोड़ से प्लस पार गया। मान लीजिए ये जनसंख्या है बीस हज़ार, मान लीजिए बीस हज़ार, मान लीजिए बीस हज़ार, और वो पचास हज़ार पर चला जाएगा, तो क्या हुआ, ये परिवर्तन हुआ है। ठीक है, मान लीजिए बीस हज़ार जनसंख्या था और दस हज़ार हो गया, तो ये क्या हो रहा है, परिवर्तन हो रहा है, तो उसे हम क्या कहते हैं, जनसंख्या वृद्धि एवं घटत कम कर सकते हैं। तो ये आपको समझ में आ गया। चलिए आगे देखते हैं। लिंगानुपात सबसे बेस्ट है मेरे दोस्त, लिंगानुपात से सबसे ज्यादा प्रश्न पूछेगा तो पूछेगा। लिंगानुपात क्या है? प्रति एक हजार पुरुषों की संख्या पर महिलाओं की कुल जनसंख्या को हम लिंगानुपात कहते हैं। अर्थात जैसे मान लीजिए भारत में एक हजार पुरुष पर कितनी महिलाएं हैं, उसे हम क्या कहते हैं, लिंगानुपात कहते हैं। क्या कहते हैं मेरे दोस्त, एक बार और प्रश्न को समझिए। प्रति एक हजार पुरुषों पर, मतलब एक हजार जब पुरुष है उस पे कितनी महिलाएं हैं उस पे कहा जा रहा है, तो उसे हम क्या कहते हैं, लिंगानुपात कहते हैं। दूसरे शब्द में समझिए, कुल जनसंख्या में महिलाओं तथा पुरुष के अनुपात को लिंगानुपात कहा जाता है। पूरे पूरे जनसंख्या के बारे में बताया जा रहा है। जैसे अकॉर्डिंग टू आप समझिए, यहाँ पर ये ज्यादा खासकर ऑब्जेक्टिव के लिए इंपॉर्टेंट है।
भारत में 2011 के लिंगानुपात में 1000 पुरुष में 940 महिलाएं थी। कितनी? 1000 जो महिलाएं थी, जैसे समझिए 1000 महिला है, ठीक है, और उसमें कितनी महिलाएं थी? तो 940 थी, जो कि कह सकते हैं कितना, अभी 60 कम था, 60 कम था ना। और वहीं पे बात करें वर्त-, भारत के वर्तमान लिंगानुपात 1000 पुरुष पर 1020 स्त्रियां हैं। आप सोच सकते हैं लड़कों ठीक से संभल के चलो, <laughs> अब यह मत समझे कि गर्ल के लिए, और गर्ल के देखिए गर्ल बहुत ही ज़्यादा है, बॉय बहुत ही कम है, है ना, है कि नहीं है? बहुत अच्छा, क्योंकि गर्ल की जनसंख्या बहुत बहुत धीरे धीरे बढ़ रही है अकॉर्डिंग टू वर्तमान में जब चल रहा है वो, ठीक है। चलिए, तो ये प्रश्न भी बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि ज़्यादातर इस प्रश्न पूछे ही जाते हैं। अब चलिए 5 नंबर प्रश्न को देखते हैं, और यहाँ पर कह रहा है कि जनसंख्या का विश्व वितरण प्रारूप पर प्रकाश डाले। वितरण मतलब कि बढ़ता है कि घटता है, इसके बारे में। तो जनसंख्या के बारे में, किसी निश्चित क्षेत्र में निवास करने वाले लोगों की कुल जनसंख्या को जनसंख्या कहते हैं। क्या कहते हैं? कोई निश्चित जगह पर, तो हम आपको पहले ही बताए हुए थे कि निवास करने वाले लोगों को कुल जनसंख्या को हम क्या कहते हैं? जनसंख्या कहते हैं। लेकिन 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 मेरे दोस्त रुक जाओ रुक जाओ, जनसंख्या का वितरण सभी क्षेत्र में एक समान नहीं होता है। जैसे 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 केरल को देख लीजिए, ठीक है, वो केरल पढ़ा लिखा है। जैसे मान लीजिए भारत को देख लीजिए, भारत को टक्कर दे रहा है कोई अभी? सिर्फ चीन को छोड़कर जनसंख्या में कोई टक्कर दे रहा है? नहीं। और वो भी चीन को भी छोड़कर 2025 में सुने हैं, 2025 तक चीन को भी पीछे छोड़ देगा भारत जनसंख्या के मामले में। वर्ल्ड का फेमस बन जाएगा, वर्ल्ड फेमस बन जाएगा जनसंख्या के। लेकिन जनसंख्या का वितरण सभी क्षेत्र में समान नहीं होता है, क्योंकि सब जगह एक लग, एक बराबर नहीं हो सकता। कहीं के वातावरण खराब रहता है तो वहाँ से वहाँ लोग चला जाता है, तो ये नहीं हो सकता है। जनसंख्या वितरण कहीं ज़्यादा तो कहीं कम होता है। इस तरह सघनतम और विरलतम जनसंख्या के आधार पर विश्व जनसंख्या के चार भागों में बांटा गया। कितने? चार भागों में बांटा गया। और ये पाँच नंबरी है, पाँच नंबर चाहिए तो याद कर लो, पाँच नंबर चाहिए तो याद कर लो, याद कर लो। ज़्यादा खासकर आपको सब्जेक्टिव और ऑब्जेक्टिव में फोकस करना है, ठीक है। जैसे प्रथम, द्वितीय, तृतीय, आप चतुर्थ भी होगा। तो प्रथम श्रेणी के रूप प्रारूप है, द्वितीय श्रेणी के प्रारूप। तो देखिए इसके अंतर्गत वे क्षेत्र आते हैं जिनमें जनसंख्या का घनत्व बहुत ही ज़्यादा होता है। क्या होता है? और यह ऐसा क्षेत्र है जहां पर जनसंख्या घनत्व बहुत ही ज़्यादा है, इसे जनसंख्या का बृहद क्षेत्र कहा जाता है। बृहद मतलब बहुत ही ज़्यादा। इस समूह में पूर्व तथा पश्चिम पूर्व एशिया, पश्चिम यूरोप आदि इत्यादि है। थोड़ा सा यहाँ पर समझिए, इसके अंतर्गत वे क्षेत्र आते हैं जिनमें जनसंख्या का घनत्व बहुत ही ज़्यादा है। जैसे मान लीजिए मुंबई, छोटा छोटा बात बोले, भारत के अंदर बोले, मुंबई हो गया, दिल्ली हो गया, कोलकाता हो गया, चेन्नई हो गया, ये सब क्या है, जनसंख्या के मामले में बहुत ज़्यादा है, है कि नहीं है? तो यही कह रहा है। अब आगे चलिए दूसरे जगह पर देखिए, द्वितीय श्रेणी के प्रारूप में इस श्रेणी में जनसंख्या घनत्व माध्यम होता है, मतलब माध्यम नहीं समझते, मीडियम हो गया, ना ज़्यादा ना भरा, ना ज़्यादा ना कम, ठीक है, तो यह मीडियम होता है क्योंकि यह क्षेत्र मानवीय दशाओं के लिए उपयुक्त है। इसके अंतर्गत पुर्तगाल, फ्रांस, इटली, चीन, ब्राजील आदि देश आते हैं। किसके? तो द्वितीय श्रेणी के, ठीक है, यह समझ में आ गया। आगे चलिए तृतीय में क्या होते हैं, तो इस क्षेत्र में जनसंख्या का घनत्व बहुत कम देखने को मिलता है। क्या होता है? बहुत कम, मतलब बहुत ही कम, क्योंकि यहाँ की मिट्टी और जलवायु मानव निवास के लिए उपयुक्त नहीं होती है। जैसे वहाँ का वातावरण, पहाड़ी इलाका, ये सब अच्छा नहीं होते, इसीलिए यहाँ पर रहना बहुत अच्छा नहीं करते। इसके अंतर्गत पहाड़ी और पठारी क्षेत्र आते हैं। पहाड़ी और पठारी समझते हैं कि पहाड़ी मतलब पहाड़ जो बड़ा बड़ा होता है, पठार मतलब कि खुद खा रहता है वही से कहता है, ठीक है। चतुर्थ में देखिए, चतुर्थ श्रेणी में आपके यह जनसंख्या विहीन क्षेत्र है। विहीन मतलब कि कम, खराब कर सकते हैं, विहीन, विहीन मतलब खराब है समझिए। इसके अंतर्गत अत्यंत ठंडा क्षेत्र, मान लीजिए खूब ठंडा में ठंडा, कश्मीर को ले लीजिए, तो ये ठंडा में ठंडा क्षेत्र है, तो वहाँ पर लोग बहुत ही कम रहते हैं। जैसे ध्रुवीय क्षेत्र और पर्वतों का शिखर, पर्वत जैसा हो गया, तो ये समझते हैं कि कश्मीर में ऐसा हो सकता है। अब चलिए आगे चलते हैं। यहाँ पर देखिए आपके सामने छः नंबर प्रश्न है। अब चलिए छः नंबर प्रश्न को देखते हैं। यहाँ पर क्या कह रहा है, आयु लिंग पिरामिड क्या है। तो देखिए मेरे दोस्त, ये पिरामिड जो है ना, आपको हम पहले समझाए हुए हैं कैसे। देखिएगा, जब आप चैप्टर तीन आप जब दिखाए थे ना, तो उस टाइम आपको बहुत ही डिटेल में समझाए थे कि पिरामिड क्या होता है, ऑस्ट्रेलिया का पिरामिड क्या है, जापान का पिरामिड क्या है, नाइजीरिया का पिरामिड क्या है, वो पिरामिड समझाए हुए थे कि एज क्या होता है, लिमिट क्या है, ये सभी के सभी आपको हम डिटेल में समझाए हुए थे। तो अगर आप जाके देख लेंगे, देखिए हम आपको इसीलिए फोर्स करें ज़्यादा देखने के लिए, क्योंकि किसी भी स्टूडेंट को ऐसा ना लगे कि हमें बोर्ड एग्जाम में अच्छा नंबर नहीं आया। तो जितने भी स्टूडेंट अगर साढ़े चार सौ, चार सौ टारगेट लेके चलते हैं, तो उसे कम से कम चैप्टर पूरा कम से कम कंप्लीट करना चाहिए। कम से कम पाँच चैप्टर कंप्लीट कर लीजिए, क्योंकि पाँच चैप्टर कंप्लीट कीजिएगा तो और अच्छा रहेगा आपके लिए, ठीक है। यहाँ पर देखिए उत्तर क्या करा, आयु लिंग पिरामिड क्या है, किसी देश की जनसंख्या का आयु लिंग और, देखिए इसके पहले हम प्रश्न समझते हैं उसके बाद बताएंगे, ठीक है। आयु मतलब क्या होता है, जैसे एक दो तीन पाँच छः सात आठ लेके तीस साठ सौ साल तक ले सकते हैं, ये आपका एज हो गया। क्या हो गया, एज हो गया। लिंग में आपका क्या हो गया, कहीं स्त्री कहीं पुरुष। तो इसी के जो एज होता है उसमें स्त्री की जनसंख्या कितनी है और पुरुष की जनसंख्या कितनी है, वही कहा जाता है आयु लिंग पिरामिड। तो देखिए यहाँ पर होता है, देखिए किसी देश की जनसंख्या का आयु और लिंग के संरचना के अनुपात को प्रदर्शित करने के लिए जिस विशेष प्रकार के रेखा चित्र का निर्माण किया जाता है उसे आयु लिंग पिरामिड कहते हैं। तो ये रेखा चित्र जो आपको हम समझाए होते हैं कि नाइजीरिया का, और ऑस्ट्रेलिया का, जापान का, इन सब के चित्र दिखाए हुए हैं और बढ़िया से दिखाए हुआ। और इस वीडियो में आपको हम नहीं दिखा पाएंगे, उसके लिए सॉरी, आप जाके देख लीजिए। नहीं वीडियो बना रहा था तो हम आपको दिखाते, बट वीडियो बना हुआ है तो आप जाके देखिए। बोर्ड एग्जाम में जिससे अच्छा नंबर लाना है जाके जरूर देखेंगे। चलिए, इसमें लंबवत ऊर्ध्वाधर रेखा पर, पर आयु समूह तथा क्षैतिक क्षैतिज रेखा पर महिला और पुरुष के प्रदर्शित किया जाता है। जैसे हम यहाँ पर थोड़ा सा एग्जाम्पल हम समझा सकते हैं कि जैसे देख लीजिए, ये हो गया एज, जैसे एक दो तीन चार पाँच से सौ तक ले ले सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पर एक हो गया महि-, एक पुरुष हो गया, एक तरफ महिला हो गया, और वहाँ पर किसी का जन्म ज़्यादा हुआ, इसी का जन्म कम हुआ, तो इसे हम क्या कहते हैं, आयु लिंग पिरामिड कहते हैं, ठीक है। यहाँ पर आपको समझ में नहीं आएगा, हम मुझे पता है, बट आप वीडियो में, ये वीडियो में देखिएगा एक्सप्लेनेशन वाला में, तो आपको हंड्रेड परसेंट समझ में आएगा। अब चलिए सात नंबर प्रश्न और ज़्यादा वी आई पी है। क्या है? वी आई पी है। साक्षरता क्या है, इसको प्रभावित करने वाले प्रमुख कारण कौन सा है? साक्षरता मतलब क्या, पढ़ा लिखा, तो उसमें क्यों प्रभावित करेगा, तो इसके बारे में देखिए। 2011 के जनगणना के अनुसार सात अधिक आयु वर्ग का कोई भी व्यक्ति जो किसी भी भाषा में लिख या पढ़ सकता है साक्षर कहलाता है। साक्षर को प्रभावित करने वाले प्रमुख कारण निम्नलिखित हैं। देखिए 2011 के अकॉर्डिंग आप किसी भी तरह से मान लीजिए, तो जो पढ़ने लिखने में सक्षम है, वो कुछ लिख सकता है, कुछ पढ़ सकता है, वो क्या है, साक्षर है, ठीक है। समझ गए क्या है, जो लिख सकता है, जो पढ़ सकता है, सिर्फ बोल नहीं सकता, बोलने के बारे में नहीं बोला है, जो लिख सकता है, जो पढ़ सकता है, वो क्या है, साक्षर है। और इसके प्रभावित करने वाले निम्नलिखित कारण जो कि यहाँ पर देख सकते हैं, ये हरा ग्रीन ग्रीन देखते हैं, बहुत ही टाइम लगता है मेरे दोस्त। एक काम मेरा कर सकते हैं, support me please, like like like. क्यों? ये आप हमें फीस दे रहे हैं, क्या दे रहे हैं, फीस दे रहे हैं, तो आप हमें लाइक दे के फीस दे जमा कर दीजिए, क्योंकि आपका एक लाइक हमें बहुत ही मोटिवेशन देता है कि हाँ बच्चे सबको समझ में आ रहा है। समझ में नहीं आ रहा तो लाइक मत दीजिएगा, कोई दिक्कत नहीं है, बट समझ में आ रहा है तो अभी लाइक कर लीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अब चलिए यहाँ पर देखिए, अर्थव्यवस्था के आधार, जीवन स्तर तक जिस अर्थव्यवस्था में कृषि की प्राधान्यता होती है वहाँ शिक्षा स्तर निम्न होता है। मान लीजिए अर्थव्यवस्था क्या अर्थ क्या, कृषि, जो सब्जी साग ये सब काम हम करते हैं वो, तो वहाँ पर क्या होगा, निम्न स्तर होगा, वहाँ पर पढ़ाई लिखाई बराबर मीडियम में होगा। इसके विपरीत अन्य अर्थव्यवस्था में शिक्षा का स्तर ऊंचा होगा। जैसे ऊंचा स्तर क्या होगा, जैसे हम कृषि के छोड़कर बिजनेस, बैंकिंग, उनकी ये सब करते हैं, वो कहाँ पर, वो, वो शिक्षा होगा ऊंचा स्तर पर होगा, ठीक है। अब आगे चलिए, जीवन स्तर, जिस देश के लोगों का जीवन स्तर ऊंचा होता है वहाँ साक्षरता अधिक होती है तथा जीवन स्तर निम्न होने पर साक्षरता कम होती है। मतलब कि जहाँ का जीवन उच्च होगा, मतलब कि आप मान लीजिए अभी से सोच रहे हैं हाईएस्ट कि हमें एक लाख डेढ़ लाख का रुपया महीना कमाना है, बीस हज़ार का महीना कमाना है, पंद्रह हज़ार का महीना कमाना है, तो जितना बड़ा सोच होगा उतना ही बड़ा आपका जीवन चलेगा, आप उतना ही अच्छे खासा पढ़ा लिखा कहलाएंगे, ठीक है। चलिए, विकास का स्तर, जिस देश में विकास का स्तर ऊंचा होता है वहाँ साक्षरता दर अधिक होती है। सही बात तो है, जो देश ऊंचा होगा, विकास में होगा, उसका साक्षरता तो बिल्कुल आगे होगा। तथा निम्न विकास दर वाले देशों में साक्षरता निम्न होती है। जैसे भारत को ले लीजिए, वहाँ निम्न है, ठीक है, और जापान को ले लीजिए, वहाँ पर क्या है, साक्षरता दर हाई है, तो वहाँ पर जल्दी जल्दी कोई ना कोई चीज़ लॉन्च होता रहता है। चलिए, समाज में महिलाओं की स्थिति से भी एक कारण है। जिस समाज में महिलाओं की स्थिति अच्छी होती है वहाँ शिक्षा का स्तर ऊंचा होता है। मतलब जिस समाज में देख सकते हैं वहाँ पर शिक्षा स्तर बहुत ही बेस्ट होगा। मान लीजिए वहाँ पर इज्जत महिलाओं की किया जाता है। जैसे आपको देख लीजिए, आपको नाइजीरिया नहीं, नाइजीरिया नहीं, लेटविया, लेटविया में बताए, सॉरी लेटविया, एक याद रखिएगा, आपको पूछा जा सकता है, लेटविया, लेटविया है एक ऐसा देश है जहाँ पर महिलाओं की स्थिति सबसे अच्छी है। समझ गए। चलिए आगे चलते हैं। अब यहाँ पर बात रही आयु संरचना के महत्व को बताए, उसके बाद आपको थोड़ा मोड़ा और प्रश्न बचेगा, दस तक प्रश्न है आपको, उसके बाद हम छोड़ देंगे, ठीक है। चलिए आठ नंबर प्रश्न देखिए, उसके बाद बताइएगा। आयु संरचना के महत्व को बताए, आयु संरचना के महत्व को बताए। आयु संरचना किसी देश के जनसंख्या की एक आधारभूत विशेषता है, ये तो बार बार बताएं, क्योंकि आयु संरचना जनसंख्या के साथ साथ सामाजिक आर्थिक क्रियाओं को प्रभावित करते हैं। इसका महत्व निम्नलिखित है, ठीक है। चलिए आगे देखिए क्या कर रहा है। आयु संरचना से यह पता चलता है कि देश में श्रम शक्तिशाली शक्ति कितना प्रतिशत है। मतलब आयु संरचना से समझे कि जितना जो एज है, जैसे पंद्रह साल का जो एज है, जो बीस साल के युवा है, उससे कोई शक्ति काम वाम मिल रहा है, श्रम व्रम मिल रहा है कि नहीं। और जब श्रम काम वाम नहीं मिलेगा तो क्या होगा, बेरोजगार रहेगा, तो वहाँ का प्रतिशत धीरे धीरे क्या होगा, डाउन होगा। तो वही बोला जा रहा है। आयु संरचना से हमें देश के आर्थिक स्थिति की जानकारी मिलती है। मान लीजिए जो देश के स्थिति बहुत ही अच्छा होगा, वहाँ का मान लीजिए अच्छा ही आयु होगा, वहाँ का एज सब अच्छा होगा। जैसे जापान सबसे विकसित अगर देखा जाए तो चैप्टर तीन के अकॉर्डिंग बताए, आप दूसरा चैप्टर का मत लीजिएगा। आयु संरचना से अर्थव्यवस्था पर जनसंख्या के दबाव की जानकारी मिलती है, ठीक है, जनसंख्या के दबाव के बारे में मिलती है। आयु संरचना से जन्म दर और मृत्यु दर की भी जानकारी मिलती है। आयु संरचना से यह पता चलता है कि समाज में किस प्रकार के सहयोग सहयोग की जरूरत है, ठीक है, ये भी आपको पता चल गया। तो ये आप देखिए, हम सोचते हैं कि आपको बहुत ही बेस्ट दें, तो बेस्ट देंगे तभी ना कि जब आप चैनल सब्सक्राइब करे रहिएगा तब ना। आप जो सब्सक्राइब कर लिए होंगे तो काला हो गया होगा, हमें पता है। अगर आप किए होंगे तो वो ब्लैक हो गया होगा, और ये घंटे किए होंगे तो तीर छाप देख रहे हैं तो वो बन गया होगा, टन टन मारा होगा, ठीक है, तो वो कर लीजिएगा, नहीं तो अच्छा नहीं होगा आपके लिए। दसवां नंबर प्रश्न, सॉरी नौवां पर नंबर प्रश्न को देखिए क्या कह रहा है कि जनसंख्या संगठन से आप क्या समझते हैं। जनसंख्या संगठन से आप क्या समझते हैं? जनसंख्या का वह तत्व जिसे मापा जा सके। क्या कह रहा है? जनसंख्या का वह तत्व जिसे मापा जा सके, जनसंख्या को माप सकते, सही बात, उसे जनसंख्या संगठन कहते हैं। जैसे जन्म दर, मृत्यु दर, आयु संरचना, व्यावसायिक संगठन, लिंग अनुपात, साक्षरता आदि, ये सब क्या है, जनसंख्या संगठन को हम जो माप सकते हैं। जैसे एग्जाम्पल में समझिए, जन्म दर, किसी देश में जनसंख्या बहुत ज़्यादा हो गया, जन्म बहुत ले लिया, किसी देश में बहुत ही कम, मतलब बहुत आदमी मर गया। आयु संरचना के बारे में, व्यवसाय के बारे में समझते हैं, लिंग से ये सब समझते ही है। चलिए ये समझ में आ गया, बहुत अच्छा। और ये सबसे इंपॉर्टेंट है, 2011 के अनुसार भारत के किस राज्य में जनसंख्या घनत्व है? तो बिहार के सबसे ज़्यादा जो उन्नीस सौ ग्यारह है, सॉरी ग्यारह सौ छः, पश्चिम बंगाल में है गया अट्ठाईस, सॉरी एक हज़ार अट्ठाईस, और केरल में है आठ सौ साठ, उत्तर प्रदेश में है आठ सौ उनतीस। सबसे ज़्यादा जो साक्षरता वाला है वह हमारा केरल है, और सबसे बिगड़ा हुआ जो है बिहार है, जो कि हम बिहार में रह रहे हैं। और बिहार को आगे करना है कैसे, एजुकेशन के मामला में, एजुकेशन के मामला फिर बिहार को लाना है। पहले बिहार एजुकेशन के मामला में नंबर वन था, जब से नालंदा विश्वविद्यालय भंग हुआ है तब से बिहार का नाम खत्म हो गया। अब हम एक बात यही कहेंगे मेरे दोस्त, एक काम आप कर लीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, भाग्य पलट जाएगा आपका, इतना तो हम कर सकते हैं। चलिए आपका जो मन करे वो कर सकते हैं। आप देखिए, अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो आप हमें इस नंबर पे संपर्क कर सकते हैं। जो नंबर देख लीजिए एक बार फटाफट मार लीजिए, स्क्रीनशॉट मार लीजिए, फटाफट स्क्रीनशॉट मार लीजिए। चलिए बहुत अच्छा मार लीजिए और कॉल लग के पूछ सकते हैं। और आपके दोस्त दोस्त भाई वही कोई भी है जो क्लास टेंथ में है, क्या है क्लास टेंथ में गए हैं और वो R D X self study से पढ़ना चाहते हैं तो उसे ज़रूर बताइएगा, उसमें भी आपको फुल एक्सप्लेनेशन के साथ पढ़ाया जाता है, ज़रूर बताइएगा अपने भाई बहन को। और टेलीग्राम जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा, वहाँ पर आपको पीडीएफ मिलती रहेगी ऑब्जेक्टिव का, तो जाके जरूर देखिएगा, जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। अब जाके आप क्या कीजिए, चैप्टर तीन का जाके देख लीजिए, चैप्टर टू देख लीजिए, चैप्टर वन देख लीजिए, बहुत ही बेस्ट तरीका से समझाए मेरे दोस्त, बहुत मेहनत के साथ समझाए। लाइक शेयर आपका प्यार सपोर्ट बहुत मिलता रहेगा। बाय बाय, अभी के लिए बाय बाय, अगले वीडियो मिलते हैं ऑब्जेक्टिव में। Bye bye.